दोस्तों देख सकते हैं मैं हूं यहां पे paytm में और आज की इस वीडियो में ये बताने वाला हूं कि आखिर paytm में utr number kya hota hai. बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि भाई बताइए कि utr number kya hota hai paytm में। अ, मैंने फ़ोन पे और गूगल पे पे पहले ही बना रखा है वीडियो कि आखिर गूगल पे में utr number कहाँ पे होता है, कैसे आप देख सकते हैं। वही मैंने फ़ोन पे पे भी बना के रखा है वीडियो कि फ़ोन पे में utr number कैसे आप चेक कर सकते हैं। बट कमेंट आ रहे थे यहाँ पे paytm का, तो आज की इस वीडियो में paytm के बारे में भी बताऊंगा कि paytm में utr number कहाँ पे होता है, कैसे आप पता कर सकते हैं। तो सारा डिटेल जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक देखिए। चलिए जान लेते हैं। दोस्तों देख सकते हैं मैं आ चुका हूँ, अ, paytm में और paytm की मदद से ही बताऊंगा कि आखिर कहाँ पे आपका utr number होता है paytm में। सबसे पहले जान लेते हैं कि आखिर utr number का ज़रूरत क्यों होता है। जैसे मान लो कभी-कभी क्या होता है कि आप किसी को पैसे भेजते हो, दुकान में भेजते हो या फिर कहीं पे भी भेजते हो या फिर कुछ खरीदते हो, तो उसके पास क्या होता है, अगर उसके पास बल्क में पेमेंट आते हैं, जैसे मान लो उसके पास आपने ही भेजा, एक दिन में आपने भेजा कि भाई मैंने आपको पाँच सौ रुपये भेज दिया, तब तो आपसे मांगेगा ही नहीं utr number. But क्या होता है कि आप उसके पास जैसे बल्क में पैसे आते हैं, बहुत सारे लोग खरीद रहे हैं उस चीज़ को, तो क्या होता है कि वो बंदा मैपिंग करने के लिए यानी पता लगाने के लिए कि ये पैसा आपने ही भेजा है यानी ये पैसा किसने भेजा है, इसके लिए वो utr number मांगता है। जैसे मान लो एक एग्जांपल लेता हूँ, मान लो किसी के पास बुक्स का शॉप है और वो ऑनलाइन किताबें बेचता है, तो क्या करता है, लोग बहुत सारे लोग खरीदेंगे, पाँच सौ रुपये में है तो सारे लोग पाँच पाँच सौ रुपये पेमेंट करेंगे, बट वो किसको डिलीवर करेगा, इसके लिए आपको बताना होगा ना कि ये मेरा utr number है, मैंने आपको पेमेंट कर दिया। फिर वो चेक करेगा कि इस utr के अगेंस्ट हमें पैसे आया है या फिर नहीं। वो चेक करेगा कि हाँ यू इस utr के अगेंस्ट हमें पाँच सौ रुपये आया है, फिर आपका मतलब आइडेंटिफाई हो जाए कि हाँ ये पैसे आपने ही भेजा है, फिर आपको वो प्रोडक्ट मिल जाएगा। यानी इसीलिए utr की ज़रूरत होती है, utr number का। तो चलिए अब जान लेते हैं कि आखिर utr number कहाँ पे होता है। तो ये आप सोचिए कि जैसे utr number की ज़रूरत होता है तो हम कभी पेमेंट करते हैं या फिर रिसीव करते हैं तब हमें ज़रूरत होता है। तो ये कहाँ मिलेगा, हिस्ट्री में। तो चलिए हम चलते हैं हिस्ट्री में। तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे बैलेंस एंड हिस्ट्री का ऑप्शन है, यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ। तो दोस्तों जैसे ही मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारे ट्रांजैक्शन मैंने किए हैं, बट ये जो ऊपर है पाँच सौ रुपये यहाँ पे मैंने भेजा है। चलिए मैं इस पे यहाँ पे क्लिक करता हूँ। यहाँ पे जैसे ही क्लिक करूँगा तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे डेट आ जाएगा कि कब हमने पे किया है, देख सकते हैं छब्बीस तारीख को। उसके बाद यहाँ पे नीचे में एक यहाँ पे यूपीआई रेफरेंस नंबर है। जी हाँ दोस्तों, फ़ोन पे में क्या होता है कि utr number आपका होता है, बट दोस्तों paytm में आपका यूपीआई रेफरेंस नंबर होता है। ध्यान रखें, अ, काम ये वही करेगा, आपको जैसे बोलता है कि आप अपना utr number भेजिए तो आपको यही भेजना है यूपीआई रेफरेंस नंबर। तो यहाँ पे देख सकते हैं यूपीआई रेफरेंस नंबर होता है, इसी को जैसे मान लो क्या होता है कि आ, उसके पास पैसे कोई अकाउंट से भेज रहा है, जैसे मान लो कोई फ़ोन पे से भेज रहा है, कोई गूगल पे से भेज रहा है, कोई paytm से भेज रहा है, कोई डायरेक्ट अकाउंट से ही जाके भेज रहा है। तो मान लो अकाउंट से जो भेजा है, जैसे मान लो अकाउंट नंबर सब डाल के, वही यूपीआई रेफरेंस नंबर या फिर utr number कैसे दे पाएगा? तो उसके पास होगा क्या, ट्रांजैक्शन आईडी नंबर। वो ट्रांजैक्शन आईडी बताएगा कि ये देखो मैंने इस ट्रांजैक्शन आईडी के अगेंस्ट मैंने आपको इतने रुपए भेजा है। अगर आपने paytm से पेमेंट किया तो आपको क्या करना है, यूपीआई रेफरेंस नंबर बताना है। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे कॉपी का भी ऑप्शन आ रहा है, जैसे आप क्लिक करेंगे ये कॉपी हो जाएगा। चलिए मैं आपको देख सकते हैं, जैसे मैंने क्लिक किया, यहाँ पे देख सकते हैं कॉपी ये हो चुका है, यहाँ पे दिखा रहा है। तो यही आपका नंबर है। अब से कभी भी आपसे कोई मांगता है कि जो आपने पेमेंट किया उसका कुछ प्रूफ दीजिए या फिर utr number दीजिए, तो आपको यही वाला नंबर आपको यहाँ पे देना है। अगर आप फ़ोन पे या फिर गूगल से आपने पेमेंट किया है तो उस पर मैंने पहले ही वीडियो बना रखा है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर आपको चैनल पे जाके वो वीडियो दिख जाएंगे, उसको भी आप देख सकते हो। तो मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगा। फिर भी कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में बताइए। अभी के लिए इतना ही। Thank you for watching.